नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पे कृषि फसल बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीईएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी बंदी नजर आ रही है और उस पर हमारे एक्सपर्ट की क्या राय रहेगी, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले कम्युनिटी बाजार का अपडेट जानने से पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे ओमिक्रॉन के कुछ केसेस के बारे में। आपको बता दूं कि ओमिक्रॉन के जो केसेस हैं लगातार भारत में भी अब विदेशों के साथ साथ भारत में भी अब लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं, जिसका जिसकी वजह से हमने अब दिल्ली में वीकेंड कर्फ्यू देख चुके हैं, नाइट कर्फ्यू भी उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात आदि राज्यों में लग चुका है और एहतियात भी बढ़ती जा रही है। और इसी बीच में जब जब लॉकडाउन लगता है तब तब लोगों को चिंता सताने लगती है कि उनका कारोबार कैसा चलेगा। कारोबार जो नौकरी पेशा वाले हैं वो तो वर्क फ्रॉम होम कर लेते हैं, लेकिन जो कारोबार जिनकी दुकानें हैं, जिनका अपना बिजनेस है, जो सामान बेचते हैं वो कैसे करेंगे। तो अगर ऐसी भी चिंता आपको सता रही है तो आपको और चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आ गई है आपके लिए आपका कारोबार बचाने और आपका कारोबार उठाने my Big Bliss app, M Y my B I G B L I double S, my Big Bliss. My Big Bliss app आपको घर से बैठे बैठे अपनी दुकान चलाने का मौका देती है बिना एक रुपये खर्च करे। आपका एक भी रुपया खर्च नहीं होगा, एक भी पैसा खर्च नहीं होगा और आप माई बिग ब्लिस ऐप के जरिए घर बैठे बैठे अपनी दुकान चला सकते हैं। करना इसके लिए छोटा सा ये काम होगा कि सबसे पहले तो आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाके माई बिग ब्लिस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। फिर माई बिग ब्लिस ऐप पर आपको अपनी दुकान रजिस्टर करनी है, जो कि बिल्कुल मुफ्त में हो जाएगी। रजिस्ट्रेशन का कोई चार्ज नहीं लगेगा। जब आपकी दुकान लाइव हो जाएगी, आपका रजिस्ट्रेशन पूरा हो जाएगा, आपके पास ऑनलाइन ऑर्डर्स आने शुरू हो जाएंगे और आपकी सेल भी बढ़ेगी। ज़रूरी नहीं कि आप पहले से कोई कारोबार कर रहे हैं तभी इस ऐप का फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप कुछ स्टार्टअप भी करना चाह रहे हैं, अपना सामान बेचना चाह रहे हैं ऑनलाइन, कुछ भी, चाहे फल सब्जी हो, डेयरी प्रोडक्ट्स हो, कपड़े हो, मोबाइल फ़ोन्स हो, कुछ भी एक्स वाई जेड आप माई बिग ब्लिस ऐप के ज़रिए बेच सकते हैं। चाहे आप स्टूडेंट हैं, चाहे आप हाउसवाइफ हैं या एम्प्लॉय हैं, आप इस ऐप के ज़रिए अपना सामान बेच सकते हैं, वो भी बिना एक पैसा खर्च करे। तो तुरंत डाउनलोड करें माई बिग ब्लिस ऐप। इसी के साथ शुरुआत कर लेते हैं कृषि फसल बाजार के अपडेट की। सबसे पहले बात करें हम यहाँ पे कैसे सीड से। <laughs> देख रहे हैं कि कैसे सीड का जनवरी वायदा 5990 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 6016 का हाई लगा चुका है, मामूली सी बढ़त है। देख रहे हैं कि कैसे सीड का वायदा बाजार अब एक बार फिर से 6000 के पार, 6000 के ऊपर निकला है, 6000 का हाई, 6000 के ऊपर का हाई लगा चुका है। वहीं 5990 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, सिर्फ 10 पॉइंट की दूरी है।
आपको बता दें कि कैसर की, आ, कैसर का जो उत्पादन है इस बार लगभग तीन सा, पिछले तीन सालों में कम बताया जा रहा है। लगभग पंद्रह दशमलव नौ आठ लाख हेक्टेयर के करीब कैसर का उत्पादन बताया जा रहा है, जिसकी वजह से हमने कैसर की कीमतों में अभी एक हल्की तेजी आती देखी है। बात करें यहाँ से अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का जनवरी वादा देख, जनवरी वादा देख रहे हैं कि तैंतीस सौ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि बिनौला खल का जनवरी वादा तैंतीस सौ के पार जा चुका है, तैंतीस सौ का, तैंतीस सौ के ऊपर निकल चुका है और तैंतीस सौ के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा है। जानकारों के मुताबिक अभी इन लेवल से कुछ मुनाफा वसूली बिनौला खल की कीमतों में बनती नजर आ सकती है, लेकिन ओवरऑल रुझान बिनौला खल में तेजी का ही रहेगा। बिनौला खल में अभी चौंतीस सौ का नेक्स्ट लेवल रहेगा, जो जानकार भी बता रहे हैं। चौंतीस सौ के बाद बिनौला खल में अभी और अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। बिनौला खल का जो ओवरऑल आउटलुक है वो पॉजिटिव ही है। आपको बता दें कि इस बार कॉटन सीड यानी जो कपास के बीज होते हैं जिनसे बिनौला खल बनता है, उन बीजों की किल्लत देखने को मिली है और जब किल्लत बीज, बीजों की देखने को मिली है उसकी वजह से बिनौला खल का जो उत्पादन है वो भी कम ही देखने को मिला है। लगभग 10 से 15 फीसदी की गिरावट बिनौला खल के उत्पादन में इस बार देखने को मिली है। दूसरा, कॉटन की कीमतों में जो तेजी आ रही है उसका असर भी बिनौला खल की कीमतों पर पड़ता दिखाई दिया है। और अभी आगे जाके जो डेयरी प्रोडक्ट्स है और अभी आगे जाके जो डेयरी प्रो-, आ, डेयरी, आ, डेयरी पोल, डेयरी सेक्टर हो गया, पोल्ट्री सेक्टर हो गया, वहाँ से अभी जो डिमांड है बिनौला खल की अभी वो उठती नज़र आ सकती है। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल की कीमतों में तेज़ी का ही रहने वाला है। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक बिनौला खल 2022 की पहली तिमाही में चौंतीस सौ के लेवल दिखा सकता है। वहीं छः महीने पर बिनौला खल चार हज़ार और अगर पूरे साल की बात की जाए तो साल 2022 में बिनौला खल एक साल पूरे साल 2022 में चवालीस सौ तक के लेवल दिखा सकता है, ऐसा हमारे जो एक्सपर्ट हैं अमित सजेजा उनका मानना है। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल में तेजी का ही रहने वाला है। बात करें यहाँ से अगर अब मसालों की, तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिया का जनवरी वायदा 9350 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 9470 का हाई लगा चुका है, डेढ़ फीसदी से ज़्यादा की तेजी है। देख रहे हैं कि मसालों में भी अच्छी खासी तेजी देखने को मिल चुकी है। धनिया काफ़ी शानदार परफॉर्म करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि धनिया की जो पाइपलाइन है वो लगभग खाली है, बुआई इस बार घटी है, क्रॉप डैमेज भी हुई है और जो कैरी फॉरवर्ड स्टॉक है धनिया का वो भी काफ़ी कम ही देखने को मिला है, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि इस बार धनिया की जो कीमतें हैं वो थोड़ी तेज़ी के साथ कारोबार करती नज़र आ रही हैं। अभी कुछ दिन पहले तक हम देख रहे थे कि धनिया का वायदा बाज़ार 8200, 8300 इसी एक सीमित दायरे में ट्रेड करता नज़र आ रहा था, लेकिन आगे जाके बिनौर अब आगे जाके हम देख रहे हैं कि धनिये में वर्तमान में अब अच्छी खासी तेज़ी बननी शुरू हो गई है। आपको बता दें कि धनिये में आज जो एक्सपर्ट हैं वो आगे तेज़ी का ही रुझान बता रहे हैं, क्योंकि आगे अब शादी सीज़न है, होली आएगी, फिर रमज़ान का महीना है। रमज़ान के महीने में हम देखते हैं कि खाड़ी देशों से जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो मसालों की पिकअप होना शुरू हो जाती है, जो निर्यात मांग है मसालों की वो निकलने लगती है। और धनिये में भी ओवरऑल रुझान तेज़ी का ही है। वायदा में भी देख रहे हैं कि लगातार तेज़ी बनी हुई है, 9000 के ऊपर पिछले तीन चार दिनों से धनिया का वायदा बाजार सस्टेन होकर चल रहा है। और देख रहे हैं कि धनिया का अप्रैल वायदा दस हज़ार के पार निकल चुका है, उसमें लगभग सवा दो फीसदी की तेजी है। अब इसी से अनुमान लगाया जा सकता है कि जब अप्रैल वायदा दस हज़ार के पार निकल चुका है अभी से, तो आने वाले समय में धनिया और भी तेजी की ओर जाता नजर आ सकता है। तो ओवरऑल रुझान धनिये में साल 2022 में तेजी का ही रहने वाला है। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर जीरे की, तो जीरे का जनवरी वायदा देख रहे हैं आज सत्रह हज़ार के पार निकल चुका है, एक फीसदी की तेजी है। वहीं जीरे का मार्च वायदा की बात करें तो सत्रह हज़ार सात सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि जीरे में अचानक से उछाल देखने को मिला है। जो जीरा सोलह हज़ार पर ट्रेड करता नजर आ रहा था, अब वही जीरा सत्रह हज़ार के पार निकल चुका है और जनवरी वायदा सत्रह हज़ार के पार निकला है और मार्च वायदा सत्रह हज़ार सात सौ के ऊपर है। आपको बता दें कि जो मुख्य उत्पादक राज्य हैं जीरे के, फॉर एग्जांपल जैसे राजस्थान हुआ, आपका गुजरात हुआ, मध्य प्रदेश हुआ, वहाँ पर आने वाले दिनों में बारिश और ओले गिरने का अनुमान लगाया जा रहा है। कुछ जिलों में, उन राज्यों के कुछ जिलों में ऐसा देखने को भी मिला है, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत क्रॉप डैमेज के क्रॉप डैमेज बताया जा रहा है। कुछ ये भी बताया जा रहा है कि मंडियों में जो आवकें हैं वो प्रभावित हुई हैं, वो थोड़ी कम देखने को मिली है और मंडियों में जो माल पहले से रखा हुआ था वो थोड़ा डैमेज हुआ है, जिसकी वजह से जीरे की जो कीमतें हैं उनमें एक उछाल देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल रुझान जीरे में भी आगे तेजी का ही रहने वाला है। एक्सपोर्ट डिमांड जब जैसे ही पिकअप होएगी, जीरे की कीमतों में और भी अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। सत्रह हज़ार के बाद जो एक्सपर्ट यहाँ से लेवल दे रहे हैं वो अट्ठारह हज़ार का दे रहे हैं। और जो हमारे एक्सपर्ट हैं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनके मुताबिक जीरा साल 2022 में काफ़ी शानदार रिटर्न देता नजर आ सकता है। जीरे की कीमतें साल 2022 में इक्कीस हज़ार से लेकर बाईस हज़ार तक का भी लेवल दिखाने की ताकत रखती हैं। तो ओवरऑल रुझान जीरे में आने वाले दिनों में तेजी का ही रहेगा। लंबी अवधि में भी जीरे में साल 2022 में तेजी का ही रुझान है। बात करें यहाँ से अगर हल्दी की, तो हल्दी का अप्रैल वादा देख रहे हैं दस हज़ार आठ सौ अस्सी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। साढ़े पाँच फीसदी की तेजी आज हल्दी की में बनती नजर आ रही है। हल्दी का अप्रैल वादा देख रहे हैं दस हज़ार आठ सौ अस्सी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। पाँच फीसदी का ऊपरी सर्किट हल्दी में लग चुका है। आपको बता दें कि हल्दी में अचानक से उठापटक देखने हल्दी में अचानक से तेज़ी देखने को मिली है। दरअसल ये जो तेज़ी है ये क्रॉप डैमेज की वजह से देखने को मिली है कि हल्दी की जो क्रॉप डैमेज हुई है दक्षिण भारत में अभी हाल ही में जो बारिश हुई थी उसकी वजह से 40 से 50 फीसदी हल्दी की जो क्रॉप थी वो डैमेज हो गई, इसकी वजह से हल्दी की कीमतों को निचले स्तर से सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। दूसरा, जो खरीदार हैं वो हल्दी के पुराने माल की जगह नए माल का वेट कर रहे हैं, नए माल का पूछ परख ज़्यादा देखने को मिल रही है, जिसका माल मंडियों में काफ़ी कम देखने को मिल रहा है, उपलब्धता कम देखने को मिली है। जैसा मैं हमारे एक्सपर्ट्स ने बताया, हम आपको वो बता रहे हैं कि मंडियों में हल्दी के नए माल की जो आवक, जो उपलब्धता है वो थोड़ी कम है और जो पुराना माल है जो वो उसे खरीदार खरीदने से थोड़ा बच रहे हैं। दूसरा, बारिश की वजह से आवकें प्रभावित हुई हैं और क्रॉप भी डैमेज हुई है। अभी हाल फिलहाल में हल्दी की ऐसी सच कोई एक्सपोर्ट डिमांड देखने को नहीं मिली है, लेकिन हो सकता है कि आने वाले दिनों में हल्दी की एक्सपोर्ट डिमांड भी उठती नज़र आ जाए। तो अभी ओवरऑल अभी हल्दी में हाल फिलहाल में देख रहे हैं कि कीमतें तेज़ी की ओर जाती नज़र आ रही हैं। बात करें यहाँ से अगर ग्वार की, तो ग्वार गम का जनवरी वायदा देख रहे हैं ग्यारह हज़ार एक सौ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, ग्यारह हज़ार दो सौ चालीस का हाई लगा चुका है। वहीं ग्वार सीड का जनवरी वायदा इकसठ सौ चौरानवे पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, बासठ सौ बीस का हाई लगा चुका है। देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड दोनों में ही एक आज अच्छी तेजी बनती नजर आई है। हम देख रहे हैं कि लगातार तीन चार ट्रेडिंग सेशन से ग्वार गम और ग्वार की ग्वार सीड की जो कीमतें हैं उनमें एक उठापटक का माहौल लगातार देखने को मिल रहा है। ग्वार गम और ग्वार सीड की जो कीमतें हैं उनमें तेजी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि ग्वार के फंडामेंटल्स ओवरऑल मजबूती की ही तरफ हैं। साल 2022 में भी जो एक्सपर्ट हैं वो बता रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड की कीमतों में आज माहौल जो रहेगा वो तेजी का ही रहने वाला है। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक ग्वार गम आने वाले दिनों में तेरह हज़ार से वो तेरह हज़ार पाँच सौ तक के स्तर दिखा सकता है। वहीं लंबी अवधि में पंद्रह हज़ार छः सौ से पंद्रह हज़ार आठ सौ तक के भी लेवल्स ग्वार गम में अमित सजेजा के मुताबिक देखने को मिल सकते हैं। ये लंबी अवधि की बात करूँ, पूरे साल की बात करूँ, पूरे साल 2022 में पंद्रह हज़ार के ऊपर ग्वार गम का वायदा बाजार निकल सकता है, ऐसा हमारे एक्सपर्ट अमित सजेजा का कहना है। वहीं छोटी अवधि में साढ़े तेरह हज़ार के लेवल ग्वार गम में देखने को मिल सकते हैं। यहीं से बात करें अगर ग्वार सीड की, तो ग्वार सीड में अमित सजेजा के मुताबिक छोटी अवधि में सात हज़ार तीन सौ तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। वहीं लंबी अवधि की बात की जाए तो सात हज़ार छः सौ से आठ हज़ार एक सौ तक के भी लेवल गवार सीड में देखने को मिल सकते हैं। यानी कि साल 2022 में गवार गम और गवार सीड अच्छा कारोबार करते नजर आ सकते हैं। बात करें यहाँ से अगर अब soyabean की, तो soyabean का जनवरी वायदा देख रहे हैं तिरसठ सौ दस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, तिरसठ सौ छत्तीस का हाई लगा चुका है, पौने एक फीसदी की तेजी है। हम देख रहे हैं कि soyabean का जनवरी वायदा आज तिरसठ सौ के ऊपर निकला है एक बार फिर से। जो soyabean पिछले दो से तीन ट्रेडिंग सेशन से बासठ सौ पर अटका हुआ था, बासठ सौ पर स्टक हो गया था, अब उसी soyabean में तिरसठ सौ के ऊपर का स्तर देखने को मिल रहा है। पौने एक फीसदी की तेजी आज बनती नजर आई है। आपको बता दें कि हाजिर में सोयाबीन की जो मांग है वो थोड़ी तेज हुई है और उपलब्धता काफ़ी कम है, क्योंकि किसानों को अब उनकी लागत के अनुसार दाम नहीं मिल रहा है। किसानों को उम्मीद थी दस हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार जाएगी सोयाबीन तो उसको निकालेंगे तो उसको बेचेंगे, लेकिन अब किसान एक बार फिर से स्टॉक करके चल रहे हैं, होल्ड करके चल रहे हैं अपनी सोयाबीन को, क्योंकि उन्हें मंडियों में सोयाबीन का वाजिब दाम अभी नहीं मिलता नजर आ रहा है। क्योंकि साल 2021 में हमने देखा था कि सोयाबीन किसानों ने दस दस हज़ार रुपये क्विंटल का बीज खरीद कर बुआई की थी, जिसकी वजह और उनको इतनी लागत अभी तक नहीं मिल पाई है पूरे साल 2021 के सीज़न में, जिसकी वजह से अब सोए अब जो सोयाबीन के किसान हैं वो एक बार फिर से निचले स्तर पर सोयाबीन की बिकवाली करने से बच रहे हैं, वो अभी एक बार फिर से स्टॉक करके चल रहे हैं। दूसरा, प्लांटों में सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो थोड़ी तेज हुई हैं, सड़सठ सौ अड़सठ सौ देखने को मिली हैं। हालांकि जो प्लांट हैं सोयाबीन के वो अपनी क्षमता के आधे से भी कम आधे से भी कम क्षमता पर चल रहे हैं, लेकिन जब मांग है तो प्लांट चलेगा ही, और जब प्लांट चलेगा तो कीमतें, जब डिमांड रहेगी तो कीमतें ऊपर जाएंगी ही जाएंगी, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि प्लांटों की भी जो कीमतें हैं सोयाबीन की वो भी तेजी की अभी और देखने को मिल रही हैं। महाराष्ट्र की लातूर कीर्ति प्लांट में सोयाबीन का भाव, सोयाबीन प्लांट का भाव 6700 के ऊपर का देखने को मिल चुका है। और दूसरा इंदौर में, इंदौर में भी देखा है कि हाजिर में इंदौर में सोयाबीन की जो डिमांड है, फिजिकल डिमांड, वो थोड़ी ज़्यादा देखने को मिली है, जिसकी वजह से सोयाबीन को एकदम से सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। वहीं बात करें अगर विदेशों की तो विदेशों में भी सोयाबीन में तेज़ी का ही रुझान बताया जा रहा है। यूएस सोयाबीन तेज़ी की ओर जाती हुई नज़र आ रही है। साउथ अमेरिका में जो मौसम है वो सोयाबीन के अनुकूल नहीं है, प्रतिकूल है। ब्राज़ील हुआ, अर्जेंटीना हुआ, यहाँ पर हॉट वेदर कंडीशंस देखने को मिल रही हैं। हालांकि बीच में बारिश भी हुई थी ब्राज़ील में, जिसकी वजह से सोयाबीन की फसलों को कुछ सपोर्ट मिला था, जो थोड़ी बहुत फसलें थोड़ी अच्छी हुई थी, लेकिन फिर से वहाँ पर जो गर्म तापमान है वो ज़्यादा देखने को मिल रहा है। वेदर कंडीशन हॉट बताई जा रही है, वहाँ पे ज़्यादा गर्मी बताई जा रही है, मौसम अनुकूल नहीं है बिल्कुल भी सोयाबीन के वहाँ पर, जिसकी वजह से वहाँ पर सोयाबीन का जो उत्पादन है वो प्रभावित हो सकता है। हालांकि अभी तक जो पूरी पिक्चर है वो क्लियर नहीं हो पाई है विदेशों में इस वेदर कंडीशन के चलते, लेकिन अमेरिका में सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी है, वहाँ पे मक्का की कीमतों में भी तेज़ी है और गेहूं की कीमतों में भी तेज़ी है। और भारत खाद्य तेलों में पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर नहीं बना है। भारत अपनी ज़रूरत का बहुत बड़ा हिस्सा विदेशों से तेलों का आयात करता है, जिसकी वजह से अगर विदेशों में मंदी तेज़ी रहती है तो उसका असर भारत में भी देखने को मिलता है। और इसी का ही असर हम देख रहे हैं कि भारत में सोयाबीन की जो प्रोडक्ट सोयाबीन का जो उत्पादन है कितना भी हो जाए, अभी हाल फिलहाल में पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा बताया जा रहा है, लेकिन जो खपत है वो उससे भी ज़्यादा है, जिसकी वजह से आयात करना ही पड़ेगा। और अगर आयात होगा, अगर विदेशों में तेज़ी रहेगी तो घरेलू में भी तेज़ी बनती नजर आएगी। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक सोयाबीन साल 2022 में अच्छे रिटर्न देती नजर आ सकती है। हालांकि सोयाबीन में अभी निचले स्तर भी दिखने वाले हैं, बहुत जल्द सोयाबीन में गिरावट भी देखने को मिलेगी। जैसे ही sarson की आवकें आनी शुरू हो जाएंगी मंडियों के अंदर, सोयाबीन की कीमतें धड़ाम जाती नजर आएंगी। नीचे में साढ़े चार हज़ार से लेकर पाँच हज़ार तक जाती नजर आ सकती हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स रहेंगे। अमित सजेजा के मुताबिक सोयाबीन के साढ़े चार हज़ार से लेकर पाँच हज़ार के जो लेवल्स हैं वो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स रहेंगे। लेकिन छः महीनों के अंदर अंदर सोयाबीन साल 2022 में छः महीनों में सोयाबीन आठ हज़ार तक के भी दाम, दाम दिखा सकती है, आठ हज़ार तक की भी लेवल्स फ़ायदा में दिखा सकती है। वहीं लंबी अवधि की बात करें तो एक साल में, साल यानी कि साल 2022 में, पूरे साल 2022 में सोयाबीन की कीमतें दस हज़ार तक जाती नज़र आ सकती हैं। हो सकता है कि सोयाबीन दस हज़ार तक के स्तर दिखा दे वायदा बाजार के अंदर, ऐसा हमारे एक्सपर्ट मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा का मानना है। तो ओवरऑल रुझान सोयाबीन में अभी हाल फिलहाल में मिला जुला सा रहेगा। जब sarson की आवकें आएंगी तब थोड़ा डाउन जाएगा, उसके बाद से कुछ उठने की संभावना जताई जा रही है हमारे एक्सपर्ट्स द्वारा। तो ये था छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और उन पर हमारे एक्सपर्ट्स की क्या राय है। फिलहाल बाजार की चाल में अभी के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।